Hey guys Sachin Saxena here welcome to IT Wale Bhaiya और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jumping statement के बारे में। तो जंपिंग मतलब जंप मतलब जानते हैं, कूदना एक जगह से उधर जगह छलांग लगाना। सेम कुछ ऐसा ही programming में आता है यार jumping statement. तो तीन टाइप के jumping statement हमें देखने को मिलते हैं, break, continue एंड return. तो बेसिकली अलग अलग तरह से यूज किए जाते हैं। सीधी बात ये होती है कि आप एक स्टेटमेंट पर है और आपको दूसरे स्टेटमेंट पर जाना है और आप यहाँ पर jumping statement का यूज़ करते हैं और अलग-अलग तरीकों से इनका इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हम आगे देखने वाले हैं। तो छोटी सी वीडियो होने वाली है, इनको हम लूप्स में यूज़ करते हैं और स्विच कंडीशंस में यूज़ करते हैं। तो कैसे क्या इस्तेमाल करना है ये जानते हैं, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बिना टाइम इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जल्दी से नीचे कमेंट बताओ क्या आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो, जहाँ से भी देख रहे हो, यूपी, एमपी, बिहार, हरियाणा, छत्तीसगढ़, जहाँ से भी देख रहे हो, नीचे जल्दी से कमेंट कर दो और स्टार्ट करते हैं। टाइप के jumping statement है break, continue एंड return. अब यहाँ पर break एंड continue तो हम आमतौर पर यूज़ करते हैं, return एक थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का होता है। बेसिकली return हम जो यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं मेथड्स में, और अभी हम लोगों ने मेथड्स पढ़े नहीं हैं तो इसलिए अभी हम लोग मेथड्स को अभी हम जस्ट एक एग्जांपल से देख लेंगे, तो उससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा, बट रेस्ट लीव करिए, हम लोग आगे बहुत जल्दी मेथड्स के बारे में बात करेंगे। फिलहाल break continue को देखते हैं। सो break एंड continue जो है जनरल आमतौर पर जो इस्तेमाल होते हैं लूपिंग में इस्तेमाल होते हैं किसी कंडीशंस पर। हम लोगों ने लूपिंग पढ़ लिया है और इसके साथ साथ switch case में हम break कीवर्ड का यूज़ करते हैं। तो break का बेसिकली हम जो यूज़ कर सकते हैं, कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं switch case में, और इसके साथ साथ लूपिंग में इसका इस्तेमाल होता है। जबकि continue जो है वो सिर्फ सिर्फ लूपिंग में ही इस्तेमाल किया जाता है और कहीं पर इसका यूज़ नहीं होता है। और return कीवर्ड जो है आमतौर पर इसका मेथड्स में यूज़ किया जाता है। अब मेथड्स क्या होता है, मेथड्स अगर आपने फंक्शंस का नाम सुना है, java में हम लोग फंक्शंस या मेथड्स कहते हैं। जैसे हम लोग एक मेन मेथड बनाते हैं, मेन फंक्शन बनाते हैं, वैसे हम अपने भी कुछ कस्टम फंक्शंस बना सकते हैं, कस्टम मेथड्स बना सकते हैं, तो हम उनमें यूज़ करते हैं। तो पहले जानते हैं break कीवर्ड को, फिर continue को एंड then फिर return को। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने आईडी में, और आईडी में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आ, हमारा लूप वाला जो है क्लास हमने बनाया हुआ है, मेन फंक्शन है। अब मैं सबसे पहले यहाँ पर क्या करता हूँ, एक कंडीशन देता हूँ, एक लूप क्रिएट करता हूँ। फॉर एग्जांपल इंट, मैं यहाँ पर एक लूप क्रिएट करता हूँ सबसे पहले int i is equal to zero से लेकर, मैंने यहाँ पर एक लूप क्रिएट किया जो आई से स्टार्ट होगा आई लेस देन फाइव तक, यानी कि जो ये लूप जाने वाला है zero one two three and four, because हमने बोला है लेस देन फाइव तक, तो इतने राउंड ये चलने वाला है लूप। अब यहाँ पर हम कोई एक कंडीशन लगा सकते हैं और वहाँ पर हम इसका break का यूज देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं आता हूँ और यहाँ पर मैं कोई एक if condition देख सकता हूँ। बेसिकली break जो है वो continue जो है वो लूप के अंदर ही लगाए जाते हैं, इनसाइड the loop. तो यहाँ पर जो है हम लूप के अंदर लगा रहे हैं और यहाँ पर हम कोई कंडीशन दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं if i is equals to is equals to two या थ्री। हमने बोला कि अगर ये लूप चलेगा और i equal to equal to three हो गया, जैसे ही i equal to equal to three हो जाए वैसे ही हमारा लूप क्या हो जाए, break हो जाए। तो, तो हमारा क्या होगा, ये लूप वहीं पर ही रुक जाएगा। बेसिकली break का मतलब क्या होता है, रोकना ही होता है। तो ये क्या होगा, ये किस तरीके से काम करेगा तो मैं आपको बता देता हूँ। break को जस्ट आपको break इस तरह से स्टेटमेंट लिख देना है और सेमी कॉलन लगा देना है। तो ये कुछ इस तरीके से वर्क करेगा। अभी अगर ये चीज़ नहीं लग रही थी, अभी ऐसे देखिए, और अगर मैं इसको प्रिंट कराता हूँ देन क्या प्रिंट होता है आप नॉर्मल देखेंगे कि पूरा हमारा लूप चलता जा रहा है zero one two three four, okay. लेकिन अब मैं क्या चाह रहा हूँ, मैं ये चाह रहा हूँ कि लाइक मैं चाहता हूँ कि मैंने एक कंडीशन दे दी कि if I equal to equal to three then break हो जाए। तो क्या होगा, सबसे पहले प्रिंट होगा zero, because I equal to three नहीं है, I equal to zero equal to three, ये कंडीशन फॉल्स हो गई तो ये नहीं जाएगा इसके अंदर और जीरो को प्रिंट कर देगा। अगेन I की वैल्यू वन होगी तो वन को भी प्रिंट कर देगा। अगेन I की वैल्यू टू होगी तो टू को प्रिंट कर देगा। एंड जैसे ही I equal to three होगा, आई की वैल्यू थ्री होगी तो थ्री जैसे three equal to three match हो गया। वैसे यहाँ पे क्या लग गया, break लग गया। break मतलब क्या है कि वो अब इस लूप को बाहर आ जाएगा, break लग गया यहाँ पर, तो वो जैसे ही ये break लग जाएगा वो यहाँ पे नीचे जाएगा नहीं बल्कि यहाँ से बाहर निकल जाएगा और इसके बाद नेक्स्ट स्टेटमेंट कोई प्रिंट नहीं होगा और वो आगे फोर फाइव फोर को प्रिंट नहीं करेगा और यहाँ से बाहर आ जाएगा। तो चलिए हम इसको रन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं जीरो और वन टू तक प्रिंट हुआ, जैसे ही थ्री हुआ वो यहाँ से break हो गया। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर i equal to one कर दूँ तो केवल i equal to zero print होगा, आई जीरो और उसके बाद वन जैसे ही आया वो break कर गया तो वो लूप से बाहर निकल गया। तो अगर मैं इसके बाहर आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि मैंने यहाँ पे लिख दिया आउटसाइड द लूप, और अगर मैं इसको रन कराता हूँ देन आप देखेंगे कि जैसे ही सबसे पहले जीरो हुआ और जीरो के बाद वो break लग गया, जैसे ही break लग गया वो लूप से बाहर आ गया। तो break मतलब ये होता है कि लूप से बाहर आ जाना, जहां पर आप जिस कंडीशन पर break लगाएंगे वहां पर आपका लूप जो है वो बाहर आ जाएगा। तो गाइज अभी हमने break को लूप में देखा, अब हम स्विच के अंदर कैसे यूज करते हैं break को वो भी एक बार देख लेते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल हमने एक वेरिएबल लिया है आई, जिसका हमने इनिशियलाइज करा दिया और उसके अंदर वैल्यू पुट कर दी है टू। अब नाउ हमने switch case लगाया, switch case हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है कि सबसे पहले वैल्यू जो आई की रहेगी वो यहाँ पर जाएगी और देन उसके बाद हम केसेस से मैच कराते हैं और जिस केस से मैच हो जाता है हम उसको प्रिंट करा देते हैं। सो यहाँ पर आई की वैल्यू जो है वो टू है, तो सबसे पहले केस वन पर जाएगा तो वन पर ये मैच नहीं होगा बिकॉज इसकी वैल्यू टू है और यहाँ पर केस दिया है वन, तो मैच नहीं होगा तो वो यहाँ पर कुछ प्रिंट नहीं करेगा बल्कि नेक्स्ट केस पर आ जाएगा। नेक्स्ट केस पर जैसे आएगा तो टू ये मैच हो गया, यानी कि ये वैल्यू को प्रिंट कर देगा और उसके बाद हमने यहाँ पे लगाए हुए हैं हर केस के बाद break. इसका मतलब यह है जैसे ये केस चल जाएगा वैसे ही उसके बाद हमें इस switch case से बाहर निकलना है। तो हमने यहाँ पर break लगा दिया। अगर हम ये break नहीं लगाएंगे तो उससे क्या होगा कि वो हर केसेस को प्रिंट कर देगा एक बार ट्रू होने के बाद। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस चीज़ को रन कर देता हूँ सबसे पहले तो जैसे ही मैं यहाँ पर इसको रन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर उसने टू प्रिंट किया बिकॉज टू यहाँ पर आ गया और टू से मैच हुआ, टू को प्रिंट किया और यहाँ से break हो गया, बाहर निकल गया। लेकिन इन केस अगर मैं इस break को हटा देता हूँ और यहाँ पर क्या करूँगा, मैं अगेन रन करूँगा तो आप देखिएगा सबसे पहले केस टू टू प्रिंट हो गया, उसके बाद break नहीं लगा था इसलिए अब वो सारे केसेस को उसने मान लिया कि ये ट्रू है तो उसके बाद सारे ट्रू हो जाएंगे, ठीक है। तो केस थ्री भी उसने प्रिंट करा दिया और उसके बाद यहाँ पे break लगा था तो फिर वो यहाँ से बाहर निकल गया। अगर मैं यहाँ पर इसको भी हटा दूंगा तो फिर ये यहाँ पर अगेन मैं रन कराऊंगा तो यहाँ पर टू थ्री और ये देखिए रॉन्ग इनपुट, इसको भी प्रिंट कर दिया। तो break लगाने का मतलब ये होता है कि वो बता देगा कि उसके बाद से अब आपको प्रिंट नहीं करना है, आपको स्विच से बाहर निकल जाना है। इस तरीके से आप break का इस्तेमाल कर सकते हैं स्विच केसेस में। लेट्स टॉक अबाउट continue. तो continue लूप में वर्क करता है, जैसे कि break में आपने देखा कि break से break लग जाता है, रुक जाएगा वहां पर और वहां से एग्जिट कर जाता है। लेकिन continue क्या करता है, continue कर देता है, जहां तक आपके पास पहुंचे हो वहां से उसको आप छोड़ो उसके आगे का, बल्कि उसके नेक्स्ट पर आप मूव कर जाओ, ठीक है। ये continue कर देता है, चलो अब भाई आगे बढ़ो, निकलो यहाँ से, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। अभी आगे कैसे बढ़ेगा वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलते हैं यहाँ पर, मैं यहाँ पे जल्दी से अगेन वही लूप लिख देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अगेन एक लूप ले लिया है I equal to zero से लेस देन फाइव तक, जो कि जीरो से लेकर फोर तक जाएगा। एंड अब यहाँ पर मैं एक कोई कंडीशन देता हूँ, लाइक मैंने दे दिया if I equal to equal to two, अगर आई की वैल्यू जो है इक्वल टू टू होती है तो हमको यहाँ पर क्या कर देना है, continue कर देना है। continue बेसिकली जो यूज होता है स्किप करने के लिए हो जाता है। किसी भी चीज़ को अगर आप स्किप करना चाहते हो स्पेसिफिक कंडीशन पर, तो उसके लिए हम continue का यूज करते हैं और बोलते हैं चलो भाई आगे बढ़ो। तो अब यहाँ पर क्या है, ये कुछ जनरली अगर हम इसको हटा देंगे तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से वर्क करेगा, zero one two three four. I think यहाँ पे तो कुछ प्रिंट ही नहीं हो रहा। अगर अभी मैं इसको प्रिंट कराऊंगा तो आप देखेंगे zero one two three four, ये उसने सारा प्रिंट किया जीरो वन टू थ्री फोर और उसके बाद आउटसाइड द लूप. तो यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, सारे नंबर्स प्रिंट हो रहे हैं जीरो से लेकर फोर तक, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कंडीशन दे देता हूँ। अब मैंने कंडीशन दे दी if I equal to two तो continue हो जाए, ठीक है। तो क्या कर देगा, ये स्किप कर देगा उस वाले एलिमेंट को। जैसे I equal to zero है, ये मैच नहीं होगा I equal to to, वो प्रिंट कर देगा, यानी कि वह जीरो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद फिर वन पे जाएगा, आई की वैल्यू वन होगी तो वन को प्रिंट कर देगा। अब आई की वैल्यू जैसे ही टू होगी तो वो continue हो जाएगा, तो वो नीचे नहीं जाएगा बल्कि यहाँ पे आगे बढ़ जाएगा। यानी जैसे ही आई की वैल्यू टू होगी वो इसके नीचे का कुछ नहीं पड़ेगा, लूप के रहेगा तो लूप के अंदर ही, लेकिन नेक्स्ट इटरेशन पे मूव कर जाएगा, नेक्स्ट पर मूव कर जाएगा, बल्कि उसको आगे के प्रोसेस को फॉलो नहीं करेगा। तो जैसे ही आई इक्वल टू टू होगा, उसने जैसे अंदर ये कंडीशन ट्रू हुआ वो अंदर जाएगा, continue करना है, चलो भाई आगे बढ़ जाना है, तो टू को छोड़ के वो सीधे थ्री पे पहुंच जाएगा और थ्री पे फिर थ्री को प्रिंट करा देगा। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्रिंट होगा, जीरो वन टू को स्किप कर देगा बिकॉज टू पर हमने लगा दिया है continue, थ्री को प्रिंट कराएगा एंड फोर को कर देगा। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का आउटपुट आएगा जीरो वन थ्री फोर, और जैसे ही लूप से बाहर जाएगा तो आउटसाइड द लूप. तो यहाँ पर उसने क्या किया, टू को जो है वो स्किप कर दिया। अगर मैं यहाँ पर जैसे लिख देता हूँ जीरो, तो आई इक्वल टू जीरो पे ही continue हो गया, तो जीरो छोड़ के बाकी सारे प्रिंट करा देगा। तो हम जिस पर continue लगाते हैं तो देख सकते हैं वन टू थ्री फोर आ गया, जीरो उसने छोड़ दिया। तो जिस पर कंडीशन continue लगा देंगे हम उसको स्किप कर देंगे और उसके बाद के आगे के सारे प्रिंट करते जाएंगे, आगे बढ़ता रहता है। तो कुछ इस तरीके से हम यूज करते हैं continue statement. Now let's talk about return.
तो return मैंने आपको बताया कि इसका इस्तेमाल जो है मेथड्स में किया जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ फंक्शंस या मेथड्स होते क्या है। फंक्शंस या मेथड बेसिकली एक ब्लॉक ऑफ कोड होता है जो कि हम यूज़ करते हैं। जैसे हमारा ये मेन फंक्शन जो है, मेन एक मेथड है जिसके अंदर हम कुछ कुछ कोड लिखते हैं और वो कोड स्पेसिफिक मेन मेथड को जब कॉल होता है तब वो यहाँ पे रन होता है। अब यहाँ पर हम ऐसे कस्टम मेथड्स भी क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक फॉर एग्जांपल आपको एक मेथड बनाकर दिखा देता हूँ। लाइक uh, हमको यहाँ पर return का यूज़ करना है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको उसी के जैसा एग्जांपल दे रहा हूँ, वरना मल्टीपल तरीके से हम क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं एक सिंपल सा आपको एग्जांपल दे रहा हूँ लाइक एडिशन के लिए। लाइक मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ इंट एक्स, और यहाँ पर मैं एक मेथड क्रिएट कर रहा हूँ ऐड नाम का, और उसके अंदर मैंने दो वैल्यू इनपुट करा दी, फॉर एग्जाम्पल थ्री कॉमा फाइव। तो आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर एक ऐड नाम का जब हम नेम दिया, ये हमारे फंक्शन का नेम है या मेथड का नेम है, और इसके अंदर हमने दो पैरामीटर पास करा दिए या दो इनपुट दे दिए, one is three and one is five, मतलब दोनों इंटीजर टाइप की वैल्यू है, ठीक है। और यहाँ पर ये इंट एक्स का क्या मतलब है, जो भी इसका आंसर आएगा बेसिकली ये फंक्शन को हमें ऐसा बनाना है जो कि return करेगा एक इंटीजर वैल्यू। तो जो भी वैल्यू return करेगा वो इस एक्स में आ जाएगा और हम इस एक्स को क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे, ठीक है। कुछ ऐसा हमें करना है, लेकिन अभी तो ये यहाँ पे एरर दे रहा है। एरर इसलिए दे रहा है because हमने यहाँ पर कोई भी ऐड नाम का फंक्शन या मेथड क्रिएट ही नहीं किया है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उसके लिए क्रिएट करना पड़ेगा ऐड नाम का मेथड। तो हम जल्दी से ऐड नाम का जो है वो एक फंक्शन जो है क्रिएट कर लेते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे, क्रिएट मेथड पे क्लिक करेंगे, या आप मैनुअली भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस वाले मेन मेथड के बाहर अभी बिकॉज हम लोगों ने एक डिफरेंट क्लास नहीं बनाया है, जैसे कि मैंने बताया कि जब हम ऊप्स कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो हम उनके बारे में बात करेंगे कि हम डिफरेंट क्लास को कैसे एक्सेस करेंगे ऑब्जेक्ट वगैरह क्रिएट करके। अभी हम जस्ट डायरेक्टली तो हम क्या कर रहे हैं, इसी लूप क्लास लूप के अंदर है। देखिए ये हमारा मेन मेथड वाला है यहाँ से यहाँ तक, और इस लूप के अंदर ही, इसी क्लास के अंदर ही, लूप क्लास के अंदर ही ये देखिए यहाँ पर ये हमारा एक दूसरा मेथड बन गया ऐड नाम का। मैं प्राइवेट वेरिएबल को, इसको एक्सेस स्पेसिफायर होता है, इसको हटा देता हूँ। स्टेटिक हमें रखना पड़ेगा बिकॉज अभी हम क्लास के थ्रू एक्सेस कर रहे हैं। जब हम ऑब्जेक्ट वगैरह क्रिएट करते हैं तब हम स्टेटिक का यूज़ नहीं करेंगे, अभी हमें स्टेटिक देना पड़ेगा। ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ऐड थ्री कॉमा फाइव, ये बेसिकली कहलाएगा फंक्शन को यहाँ पे कॉल किया है और ये यहाँ पर पूरा फंक्शन जो है इनिशियलाइज हुआ है। तो स्टेटिक रखा है हमारा फंक्शन, जो कि फंक्शन का नेम है ऐड, जो दो पैरामीटर ले रहा है, एक इंट आई जो ये थ्री है बेसिकली यहाँ पे आ जाएगा और जो फाइव है बेसिकली यहाँ पे आ जाएगा। तो थ्री एंड फाइव यहाँ पे पास किए जा रहे हैं और ये return कर रहा है इंटीजर टाइप, ठीक है। return यहाँ पर जो कुछ भी return किया जाता है वो यहाँ पे लिखा जाता है। बाकी अभी आप इसको ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, अभी हमें जस्ट देखना है कि return कैसे यूज़ करना है, तो हम उसके लिए यहाँ पर इसको यूज़ करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर लिया, अब हमें यहाँ पर इनको ऐड कराना है, दो वैल्यू जो पास होंगी, तो हम एक वेरिएबल बना लेते हैं लाइक इंट सम।
और सम इक्वल टू हमने करा दिया आई प्लस जे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक वेरिएबल बना लिया सम नाम का, जो भी सम होगा ऐड का आई प्लस जे का, वो सम के अंदर आ जाएगा। अब हमें इस सम की वैल्यू को यहाँ पर पहुँचाना है, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, return कीवर्ड का यूज़ करना पड़ेगा और सम को return कर देना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर बेसिकली हो क्या रहा है कि सबसे पहले यहाँ पर जैसे स्टार्ट होगा मेन फंक्शन से, वो ऐड करेगा, एक ऐड फंक्शन कॉल हो गया थ्री कॉमा फाइव, मतलब कि थ्री कॉमा फाइव की वैल्यू ऐड के अंदर चली गई। तो यहाँ पे आएगा, यहाँ पर देखेगा अरे थ्री और फाइव यहाँ पर वैल्यू है, तो थ्री और फाइव को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है, ठीक है। थ्री फाइव ऐड हो जाएगा और वो आंसर जो भी रहेगा सम के अंदर आ जाएगा, यानी कि सम के अंदर इस समय वैल्यू आ चुकी है एट। अब हमें एट को वापस देना था इस जगह पे, तो हमने return सम, तो return कर दिया सम को, तो जो भी अब इस चीज़ की वैल्यू पूरी हो गई आठ, और आठ कहाँ पर पहुंच गया इस एक्स के अंदर, तो हमने एक्स के अंदर इस समय आ चुका है एट और हमने यहाँ पर इसको प्रिंट करा दिया, तो हमारा जो आउटपुट है वो आ जाएगा आठ, कुछ इस तरीके से। तो हमने एक फंक्शन बना लिया, अब फंक्शन एक स्पेसिफिक ब्लॉक ऑफ कोड हो गया। अब हमें कभी भी दो नंबर का ऐड करना है तो हमें कभी भी बार बार ये कोड नहीं लिखना पड़ेगा, जस्ट हम फंक्शन को कॉल करेंगे और ऑटोमेटिक हमारा ये रन हो जाएगा। जैसे मैं दिखाऊं, अगर मुझे किसी दूसरे नंबर को कॉल करना है तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ इंट जेड, और यहाँ पर अगेन मैं ऐड करा लेता हूँ इस फंक्शन को और मैं कोई दूसरे नंबर दे देता हूँ लाइक दिस, और अब मैं फिर से इसको प्रिंट करा देता हूँ सिस आउट, और इस बार मैं जेड को प्रिंट करा देता हूँ। तो आप देखेंगे कि हमारा ये हो गया। तो इसने देखिए नाइन return कर दिया, नाइन को प्रिंट कर दिया, बिकॉज ये कुछ इस तरीके से वर्क करता है। तो फंक्शंस के बारे में आगे समझेंगे, अभी जस्ट हमारा मेन मोटो था return करना। अगर आप डायरेक्टली इस तरीके से करना चाहते हैं तो ये वन लाइन में भी आप कर सकते हैं, बिकॉज हम लोगों को जस्ट return ही करना है। तो आप return और यहाँ पर आई प्लस जे कर सकते हैं, तो भी डायरेक्टली ये वर्क करेगा। ओके, तो बेसिकली return जो होता है, आपको जब वापस फंक्शन कॉल होने के बाद फंक्शन से जब बाहर जाना रहता है, इस फंक्शन से बाहर अपने वापस मेन में या जिस फंक्शन को कॉल किया गया है जहाँ पे ये फंक्शन खत्म होने के बाद जहाँ पे वापस जाना होता है, तो उसके लिए हमें return करना होता है और वो return वैल्यू आती है और वो इस वाले जो भी आपने इधर वेरिएबल दिया होगा उसके अंदर स्टोर हो जाएगी और लास्ट में आपने जो भी ऑपरेशन करना है उसके साथ कर सकते हैं। तो ये थे हमारे यार कुछ jumping statement, break, continue, return. तो आई होप कि आपको समझ आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इस वीडियो को देखा। Thanks for watching.